ओम श्री परमात्मने नमः। आप सभी को संगीता सुनील का प्रेम, आदर, स्नेह और आशीष भरा हार्दिक अभिनंदन।
चाय अदरक इलायची मसाला चाय।
आज आप जो ये दृश्य देख रहे हैं, ये मुझे मेरे प्रदीप शर्मा भैया, जिन्हें मैं आनू भैया कहती हूँ, उनका निक नेम है आनू, और उन्होंने मुझे भेजा है ये दृश्य।
कॉफी नेस्कॉफी चाय।
और वो अक्सर मुझे ऐसे ही दृश्य भेजकर सुबह की शुभकामनाएँ और मेरे लिए हमेशा बहुत अच्छी एक होता है ना मंगल कामनाएँ, मेरे लिए हमेशा बहुत अच्छी मेरी सुबह बना देते हैं।
चाय अदरक इलायची मसाला चाय। कॉफी नेस्कॉफी चाय। चाय अदरक इलायची मसाला चाय।
Thank you भैया, आपका धन्यवाद, बहुत हृदय से आभारी हूँ मैं।
कॉफी नेस्कॉफी चाय।
और <laughs> मैं बिल्कुल महसूस कर रही हूँ कि मैं इस ट्रेन के डिब्बे में ही बैठी हूँ। और जब हम कोई यात्रा करते हैं या हम कभी एकांत में बैठते हैं तो हर मनुष्य की फितरत होती है, स्वभाव होता है कि वो अपने अतीत के पुराने पन्नों को खोल के बैठ जाता है, उन उन स्मृतियों में खो जाता है, डूब जाता है और एक एक पन करके पन्ने खोलने लगता है।
चाय अदरक इलायची मसाला चाय। कॉफी नेस्कॉफी चाय।
और कभी-कभी या फिर ऐसा होता है कि या तो हम अपनी पुरानी स्मृतियों में डूब जाते हैं या भविष्य की कल्पनाएँ करने लगते हैं। और मैंने अपनी जो एक पिछली वीडियो थी उसमें एक नारी को दिखाया है जो लकड़ियाँ बीनती हुई नारी है, और मुझे उसे देख के निराला जी की कविता याद आ गई थी। और मैंने उसका शीर्षक भी यही लिखा था कि जब मुझे निराला जी की वो कविता याद आ गई और मेरे सम्मुख साकार हो गई वो, और बहुत बर्फ़ जैसा चारों तरफ, क्योंकि मुझे पहाड़ दिखाई देते हैं मसूरी की, जहाँ पे बहुत बर्फीले पहाड़ियाँ और सर्द हवा, और ऐसे में वो देहरादून के एक पार्क में, गांधी पार्क में बैठ के लकड़ियाँ बिन रही थी। और एक मिस्टर मिक्स मिक्स चैनल है, उन्होंने मुझे कहा था कि मैं ये कविता सुनाऊं। कविता पूरी नहीं सुनाऊंगी, अगर सुनाने बैठूंगी तो बहुत समय लग जाएगा। मैं उसकी व्याख्या, उसके अर्थ और उसका सारा कितना डूब के निराला जी ने उस कविता को प्रस्तुत किया था वो मैं सुनाना चाहूँगी। निराला जी का जन्म बंगाल में हुआ था और वो उत्तर प्रदेश के उन्नाव में रहते थे और 21 फरवरी 1896 में उनका जन्म हुआ था। और बहुत ही दुख और गरीबी देखी उन्होंने। और छायावादी दौर का परिचय अगर जब भी किया जाता है तो उनके नाम के बिना वो अधूरा होता है। और छंद मुक्त कविता करने वाले निराला जी पहले कवि थे। एक होती है कि छंद युक्त कविता, जैसे हम रामायण में देखते हैं, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए, तो ये गा के हम करेंगे तो पूरी मात्राएं हैं इसमें। और उन्होंने उस जो स्त्री को देखा था पत्थर तोड़ती हुई, और मैंने इसमें कई दशाएं पत्थर तोड़ती हुई स्त्री की दिखाई हैं कि कितनों के तो हाथ पैर कैसे हो रहे हैं, और ये सब आप देखेंगे। और कोई बच्ची है, कोई बड़ी है, वो तो, तो वो कैसे बूढ़ी हो जाती हैं इसी कर्म को करते हुए। और नारी जो है इस पत्थर तोड़ने में ये भी नहीं है कि जो पत्थर ही तोड़ रही है तो वही एक पत्थर तोड़ती हुई नारी है। अपने अपने क्षेत्र में हर नारी अपने घर को बाहर हर जगह संभालती।
हुई, जो इतने कर्म करती है, वो एक पत्थर तोड़ती हुई महिला जैसी ही मुझे लगी है। और अब मैं उस कविता की व्याख्या आपको करके बताती हूँ कि क्या उनके भाव थे वो। और वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर। निराला जी कहते हैं कि वो पत्थर तोड़ रही थी, जब वो इलाहाबाद के एक पथ पर जा रहे थे तो उन्होंने एक महिला को देखा जो क्या कर रही थी, पत्थर तोड़ रही थी। कोई न छायादार पेड़ जिसके तले वो बैठी स्वीकार। वो एक ऐसे पेड़ के नीचे बैठी हुई थी जिसमें कोई छाया नहीं थी, कोई पत्ते नहीं थे उस पेड़ के नीचे, जिसके नीचे बैठ के वो उन पत्थरों को तोड़ रही थी। और श्याम तन भर बंधा यौवन, उसका सांवला शरीर था और बंधा यौवन, भर बंधा यौवन मतलब अर्थ मीन्स कि वो युवावस्था में थी, बहुत जवान थी वो, और लेकिन कर्म तो करने ही पड़ेंगे, क्या करें, उसका भाग्य है। और नयन उसके नीचे झुके हुए थे। जब पत्थर कोई तोड़ता है या कर्म करता है तो ये नत नयन क्या दर्शा रहा है उनकी कविता का, किस पीड़ा को दिखा रहा है कि जब हम कुछ कर्म करते हैं तो तब भी हमारे नयन नीचे रहते हैं। और वो आश्रित थी। एक जो भौतिकवादी लोग होते हैं उनके लिए जो बड़ी बड़ी महल अट्टारिकाएं बनती हैं, उन्हें जो निर्माण होता है उसमें वो लोग सुख भोगते हैं, और लेकिन जो उसके लिए इतना श्रम करते हैं उनके नयन हमेशा नीचे झुके हुए होंगे। नीचे नयन करके वो, और प्रिय कर्म रत मन, उस अपने प्रिय काम को प्रिय बड़े प्यारा समझ के उसे, और उसमें रत मतलब लीन होकर अपने मन से लगा के तब उस कार्य को कर रहे थे। वो नीचे नयन झुके हुए थे और बहुत ही प्रेम पूर्वक और उसमें तल्लीन होकर पत्थर तोड़ने में लगी हुई थी। और गुरु हथौड़ा हाथ, गुरु का अर्थ वैसे तो होता है कि गुरु जिन्हें हम कहते हैं कि हम धारण करते हैं, हमारे ये गुरु हैं, लेकिन गुरु का अर्थ असली वास्तविक अर्थ है बड़ा। तभी तो जो हमसे बड़े हो, हमारे से ज़्यादा ज्ञानी हो, हम उन्हें अपना गुरु बनाते हैं। और गुरु हथौड़ा हाथ, उसके हाथ में एक बहुत भारी बड़ा हथौड़ा था। ये भी कितनी इस पीड़ा को दर्शा रहा है कि एक जवान, एक नारी कितनी सुंदर खूबसूरत, और हाथ में उसके इतना भारी हथौड़ा लेके करती बार बार प्रहार। उसे बार बार जब प्रहार करते हैं तो इतने भारी हथौड़े को हाथ ऊपर करना पड़ता है और फिर नीचे चोट करने के लिए। तो कितनी पीड़ा इसमें दिख रही है अब देखें। और सामने तरु मालिका अट्टालिका प्रकार, जहाँ बैठ के वो पत्थर तोड़ रही थी उसके सामने एक बहुत बड़ी अट्टालिका थी, एक भवन, और जिसमें तरु मालिका वृक्षों की पंक्तियां लगी हुई थी। तरु कहते हैं वृक्ष को और मालिका मतलब पंक्ति, वो लगी हुई थी। और प्राकार चार दीवारी में घिरा हुआ वो भवन था जहाँ पे बैठ के उसके सामने वो पत्थर तोड़ रही थी। चढ़ रही थी धूप गर्मियों के दिन, धूप चढ़ रही थी। गर्मियों की धूप जब चढ़ती है तो बहुत गर्मी लगती है। और दिवा का तमतमाता रूप, दिन का तमतमाता हुआ रूप था। जब दिन में जैसे कहते हैं ना क्रोध में जब किसी को आता कहते हैं कि क्रोध में वो तमतमा गया, तो जब गर्मियों की जो दोपहरी होती है वो बहुत तमतमाती हुई होती है, यानी कि असहनीय, जैसे हम किसी के बहुत तेज क्रोध को नहीं सह सकते ना, ऐसी जो गर्मियों की जो दिवा होती है, दिन होती है, दोपहर होती है, यानी कि बारह बजे के करीब का समय रहा होगा वो, तो वो बहुत उस समय तमतमाए हुए रूप में थी उस समय। और उठी झुलसाती हुई लू, जब हवा चली तो वो झुलसाती हुई लू की तरह लगने लगी। जब इतनी गर्मी में जब हवा चलती है तो वो लू का रूप धारण कर लेती है, उसे लू कहते हैं कि लू लग गई, और वो बर्दाश्त के बाहर होती है, उससे कई बार बहुत बीमारियां वगैरह भी हो जाती हैं। और उठी झुलसाती हुई लू, वो क्या करने लगी, झुलसाने लगी बदन पे, जिसके भी बदन पे वो लू लगती है, वो हवा, गर्म हवा, तो वो झुलसा देती है। और रुई ज्यों जलती हुई भू, धरती जो थी वो रुई की तरह जल रही थी। और यहाँ पर उपमा अलंकार, धरती की तुलना किससे की गई है, रुई से। जैसे एक नारी अपने श्रृंगार के लिए आभूषण पहनती है और सुंदर लगती है, उसी प्रकार से जब किसी कविता का, किसी काव्य का या गद्य हो चाहे पद्य हो, यानी कि पोइट्री या प्रोज हो, तो उसका जब हम लिखते हैं या हम सुनाते हैं तो उसमें उसे सजाने की कोशिश भी करते हैं, कोई भी कवि हो या लेखक हो। तो इसमें जो है ये रुई ज्यों जलती हुई भू, ये उपमा अलंकार है कि रुई की तरह से वो जल रही थी। और धरती और गर्द चिनगी छा गई, जो गर्द चलने लगी, जब उड़ने लगती है ना, हवा भी चल रही है और चिंग तो चिंगारियों की तरह से वो जो गर्द के जो रेत के कण और धूल के जो कण थे वो चिंगारियों की तरह से महसूस होने लगे। और प्रायः हुई दोपहर, सुबह से वो पत्थर तोड़ना शुरू हो गई और लगभग दोपहर हो गई थी उसे लगातार जब वो पत्थर तोड़ रही थी। प्रायः हुई दोपहर और वह तोड़ती पत्थर, पत्थर तोड़ रही थी। देखते देखा मुझे तो एक बार उस भवन की ओर देखा छिन्न तार, जब उसने देखा कि मैंने उसकी ओर देखा और उसने देखा कि मैं उसे देख रहा हूँ, तो उसने भवन की ओर देखा और छिन्न तार, जैसे एक तार टूटता है ऐसी आवाज़ है उसके अंदर की जो पीड़ा थी। जब तार टूटता है किसी चीज़ का तो बड़ी झनक से आवाज़ आती है, झंकार उत्पन्न होती है, क्योंकि संगीत मेरा विषय रहा है और मुझे पता है तानपुरे से जो मैं राग गाती थी और कभी अगर वो ज़्यादा कस जाए तार तो वो टूट जाता है। ऐसी वो भी क्योंकि एक ढंग से देखा जाए तो इसमें कवि ने उसकी इस पीड़ा को कि उसे कितना कसा हुआ है, कितनी दुखी है वो, कितनी धूप में बिना पत्ते के पेड़ के नीचे बैठ के भर दोपहरी में चिंगारियां, लू, धरती कैसे तप रही है और वो पत्थर तोड़ रही है, तो उसके अंदर की पीड़ा कैसे, उसका हृदय कैसे फटा होगा, वो जो एक झंकार जो है वो कवि ने सुनी। और अपनी दृष्टि से क्या कहा उसने, देख कर कोई नहीं, जब पर लेकिन उसने क्या देख के उन्हें कहा, देख कर कोई नहीं देखा मुझे उस दृष्टि से। उसने देखा कि मुझे किसी ने देख तो नहीं लिया, ये मुझे देख रहे हैं और मैंने इनकी तरफ देखा। नारी हमेशा बहुत सतर्क रहती है कि कोई मुझे मेरे ऊपर कुछ लांछन न लगा दे, क्योंकि गरीब नारी की बहुत ये भी विवशता होती है, वो काम करने भी जाती है अपने क्षेत्र में, लेकिन कब कोई उसे क्या कह दे। लेकिन जब उसने देखा कि किसी कोई नहीं था वहाँ पे, किसी ने नहीं देखा, तो थोड़ी सी वो आश्वत हुई।
आश्वस्त हुई। और क्या कहा उसने अपनी उस दृष्टि से कवि को कि ये भी कहा उसने कि जो मार खा रोई नहीं सजा सहज सितार। उसने कहा मैं बहुत थपेड़े खा रही हूँ, बहुत दुख मैंने झेले हैं, लेकिन मैं कभी नहीं रोई हूँ और मैं अपने कर्म को कर रही हूँ। उसी तरह से निर, निराला जी ने कहा है। और सजा सहज सितार सुनी जो मैंने वह नहीं जो थी सुनी झंकार। जब हम सितार, तानपुरा, जो भी तार वाले जो वाद्य होते हैं उन्हें जब हम अगर हम उनमें से सुर लेना चाहें तो उन तारों को कसा जाता है, तब वो आवाज़ देते हैं और कितनी पीड़ा होती है जब उन्हें कसेंगे तो। तो उसकी भी वही दशा थी और कवि ने उन उसकी वो पीड़ा सुनी, वो झंकार अंदर की जो वो बजा, यानी कि वो अपने फिर कर्म में रत हो गई। और एक क्षण के बाद वह कांपी सुघर, वो जो सुघर मतलब सुंदर स्त्री, एक क्षण के लिए तो वो कांप गई और लेकिन फिर वो अपने वर्तमान में आई और ढुलक माथे से गिरे सीकर, उसके माथे से पसीने की बूंदें गिरने लगी और लीन होते कर्म में फिर जो कहा मैं तोड़ती पत्थर, मैं तोड़ती पत्थर। तो वो एक क्षण के लिए तो कांप गई लेकिन फिर सहज हो गई और अप, अपने कर्म में फिर तल्लीन हो गई और उसके माथे से पसीने की बूंदें गिरी और कर्म में करते हुए पत्थर तोड़ते हुए उसने जैसे मुझसे कहा कि हे पथिक आप अपने राह जाइए, मैं, मैं मेरा तो ये भाग्य है, ये नियति है कि मुझे पत्थर तोड़ने हैं, मैं तोड़ती पत्थर, मैं तोड़ती पत्थर, मैं पत्थर तोड़ रही हूँ। मैं इस कविता के माध्यम से आप सबसे यही कहना चाहती हूँ कि आप नारी का सम्मान कीजिए और उनकी मदद कीजिए अगर कोई ऐसी दुखी, निराश, हताश महिला आपको मिले तो। धन्यवाद।